सब्सक्राइब कैसे हो आप सभी तो रूपेज की रस्वी में आप सभी का है स्वागर आज में एक ऐसी रसेपी लेग गया हूं जो बत्चों को बहुत पसंद आती है वह है चौकलेट लाबा की रसेपी आप सभी शियर करें चलिए बनाना श्टार्ट करते हैं साना हूं तो यहां पर मैंने चॉपैल टॉ करते हैं चॉपैलों करतें हैं 5 शौटिट तो शौन को मैंट करते हैं यहां पर मैंने बर्तन में पानी रख दिया है और इसमें मैं चौकलेट मेल्ट करूंगी वह किस तरीके से करूंगी आप सबीची बताऊंगी तो यहां पर पानी करम हो चुका है हम बाउल लेते हैं सबसे पहले और इसमें इसको रख देते हैं और यह चौकलेट है इसमें तो कि में अदर कप दूद के तो मैंने इसमें आदा कप डूद को इसको ने मेखने जो दूद हमने डाला है वह ठीक हो जाएगी झालीलिट जाब में आध हीसको आपफे यह हम उन हुआ है है हमारी चोकलेट काफी अच्छे से मैल्ट हो गई है और यह देखिए बहुत अच्छे से आप हम यहां पर गैस की फ्लेम कर देते हैं बन चोकलेट को बाहर लिका लेते हैं कुर गो को तो यहां पर है इसका हम क्या कटें इसका है इसको लिए प्सकित को करा लेए दूद क्रतूदर इसका और वाज़ा इसमें हम डालेंगे दो कफ दूद तो इसमें दो कप दूद आल ये तूसरा कप कि अब इसका हम नहीं है तो इसका हम एक बैटर बना लेते हैं जाड़ कर देखे काफी अच्छे से बन चुका है और अब इसमें हम एट करेंगे यह एक इनो का पाउच यह पूरा इनो का पाउच एट कर रहे हम इसमें और फिर से एक बारी हम इसको चला लेते मिक्सी में जाकि काफी अच्छे से जो इनो है वो मिक्स हो जाए देखे हमारा डुकर पैटर है तो घ्रीक जार हो चुका है इसमें हमने चीनी का इस्तमाल नहीं किया है तो आप हम यहां पर क्या करते हैं हम जिसमें बनाने वाले हैं वो आपको बताते हैं किसमें बनाएंगे हम यह और हम क्या करते हैं गैस को करते हैं और कडाई को होने देते हैं गरम यहां पर हमारी जो कडाई है वो गरम हो जाएगी उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे आगे तो यहाँ पर हमने लिए हैं यह स्टील की खटोड़ी ओर यहाँ पर आप जो हैना कम भी इस्तjem कर्षकिते नियुस्टे أنا कर इस अब एल और पर सबूलाद क्या करूंग यह जो बैटर है हम इसमें डॉल कि डॉल देते हैं तो अब क्या करते हैं यहां पर जो हमारी चॉक्लेट है वो देखी काफी अच्छे से थेक हो गई है अब यहां पर हम इसमें चॉक्लेट दाल देते हैं कि अच्छे लिए तो हमने यहां पर सभी कर्टोरियों में चॉक्लेट डाल दिया है अब यहां पर हमने इसको टैप नहीं करना हमने ऐसे ही उठा के कड़ाई में रख देना है कुक होने के लिए तो हमारी जो कड़ाई है देखे काफी अच्छे से गरम हो गई है अब यहां पर हमने क्या करना है चाहे तो आप कर्टोरी रख दीजिएगा चाहे आप इस तरीके का कोई इस्टैंड हो इस्टैंड रख दीजिएगा चाहे प्लेट रख दीजिएगा अब यहां पर हम क्या करते हैं यह कर्टोरियों को इस तरीके से लगा देते हैं अब यहां पर हम वेट करते हैं छे से साथ मिर्ट का कि इसको कबर कर देते हैं हम 6-7 मिर्ट के लिए और गेस की फिल मेडियम रखेंगे तो 6-7 मिर्ट हो चुके हैं केक को रखे हुए इसको एक बार ही चैक कर लेते हैं हम तो हमारा जो केक हैं लगबख काफी अच्छे से बन चुका है अब यहां पर गेस की फिल्म हमने बंद कर और 2 मिनाट के बाद इसको चेक करेंगे यह देखिए हमारा चौकोलावा केक बहुत ही टेस्टी बनके रेड़ी है और इतना सौफ्ट आप इसको घर पर बहुत ही अच्छे से और इजली बना सकते हो और ये चौको लाबा केक इसको गरम-गरम खाने में ही अच्छा लगता है बहुत टेस्टी लगता है तो ये मेरी छोटी सी रेसिपी थी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सस्काइब जरूर कीजेगा और एक लाइक कीजेग तो आप भी बना के ट्राइ कीजेगा इसको तो चलते मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक बने रहे हैं रुपेश की रशोई में